हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे रेडमी डिवाइसेस के बारे में और आज हम बात करेंगे इनके कॉल रिकॉर्डिंग के बारे में कि किस किस तरीके से आप लोग अपने फ़ोन में कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। वैसे मैंने काफ़ी सारे मॉडल्स पे वीडियो बनाया है, बट अभी हम रेडमी पे स्टार्ट कर रहे हैं। एंड कॉल रिकॉर्डिंग के बारे में जैसे ही मैंने देखा यहाँ पे, तो क्या होता है कि यूजुअली काफ़ी सारे फ़ोनों में गूगल डायलर में हम अगर सेटिंग्स ओपन करते तो यहीं पे हमें कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बट यहाँ पे अगर हम बात करें रेडमी फ़ोनों में तो यहाँ पे हमें ये फीचर देखने को नहीं मिलता है। ओके, मतलब हम अपने फ़ोन में ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, ऑटोमेटिक नहीं कर सकते, बट मैनुअल तरीके से कर सकते। मैनुअल तरीके से कैसे करेंगे? जैसे कि अभी आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट देख सकते हैं कि जैसे आप लोग किसी व्यक्ति को कॉल लगाएंगे उस टाइम पे कॉलिंग का इंटरफेस रहेगा और जैसे ही अगला व्यक्ति कॉल उठाएगा वैसे ही यहाँ पे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ से आप लोग कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओके, तो ये तरीका हो गया मैनुअल तरीका जिससे आप लोग कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारे फ़ोन में ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग भी हो तो आप लोग थर्ड पार्टी ऐप्स के माध्यम से भी ये कर सकते हैं। प्ले स्टोर पे आप लोग देखेंगे तो आप लोग को काफ़ी सारी ऐप्स दिख जाएगी। बट अगर हम बात करें अभी की डेट में तो ऑटोमेटिक नहीं कर सकते, बट हाँ मैनुअल तरीके से कर सकते। I hope आप लोग को वीडियोस पसंद आएगी आगे चल के, क्योंकि काफ़ी सारी वीडियोस आप लोग को रेडमी फ़ोनों से रिलेटेड मिलते रहेगी। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.